Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ अलग सा शेयर करने वाली हूँ। कुछ लोगों को पता होगा लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस चीज़ के बारे में पता नहीं है। अक्सर जब हम हमारे कपड़े अपनी washing machine में वॉश करते हैं, धुलने के लिए डालते हैं, तो जब ये washing machine घूमने लगती है तब हमारे सारे के सारे कपड़े जो है वो एक दूसरे में उलझ जाते हैं, इनमें गांठ पड़ जाती है। जब हम इनको खींच खींच कर निकालते हैं तो एक और प्रॉब्लम का सामना हमें करना पड़ता है कि हमारे कपड़ों की स्टिचिंग जो है, सिलवाई जो है वो टूट जाती है, मतलब खुलने लग जाती है। तो ये वाला प्रॉब्लम ना हमारे साथ बहुत ज़्यादातर होता है, हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपके साथ एक ऐसा laundry ball शेयर करने वाली हूँ जो कि आपकी प्रॉब्लम्स को काफ़ी ज़्यादा हद तक सॉल्व करता है। पहली बार मैं ख़ुद भी यूज़ कर रही हूँ। वीडियो के एंडिंग में आपको बताऊँगी कि इसके रिज़ल्ट्स कितने परसेंट तक हैं और कितने परसेंट तक नहीं हैं, आपको लेना चाहिए कि नहीं। ये है laundry ball for use in washing machine. ये एक सिलिकॉन बेस बॉल्स हैं जो कि आपको कपड़े धुलते टाइम अपने कपड़ों में इनको डालना होता है। इससे बेनिफिट हमें क्या मिलता है कि ये हमारे कपड़ों को उलझने नहीं देता है और ये हमारे कपड़ों को अच्छे से क्लीन करने में भी मदद करता है। साथ ही साथ इस पर यह भी मेंशन किया हुआ है, कपड़े ब्रश करने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, गंदे कपड़े साफ़ करता है और क्लिनिकली तौर पर टेस्ट किया गया है। ये कपड़ों को बहुत अच्छी तरह से रगड़ता है, डिटर्जेंट का इस्तेमाल कम करता है, कपड़े साफ़ करने का एक आसान तरीक़ा है, इस्तेमाल करने में आसान होता है, इंसान के लिए महफूज, कोई इसके तेज़ किनारे नहीं है, ये इस पर मेंशन किया हुआ है। ये एक रबर की तरह होता है और इसका बेस सिलिकॉन है और इसकी क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो नंबर वन क्वालिटी है, ये ख़राब नहीं होते हैं, बिल्कुल भी नहीं। ये इसको आप सालों साल इस्तेमाल कर सकते हो। पैकेजिंग आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की ये पैकेजिंग में आपको रिसीव होता है और प्लस सील किया हुआ होता है। जब आप इसको ख़रीदने जाओगे तो आपको हाथ लगाने का ऑप्शन नहीं होता है, तो इसीलिए मैं आपको इस तरीके से इसको दिखा रही हूँ क्योंकि इसको जब हम ख़रीदने जाते हैं तब ये सील किया हुआ होता है कुछ इस तरीके से। तो बस इसीलिए वन फिफ्टी रुपीज़ में मुझे इस तरीके के चार बॉल्स मिले थे। तो चलिए देखते हैं इस, इसको इस्तेमाल करके क्या ये सच में कपड़ों को उलझने नहीं देता है। मेन इसका काम तो यही है ना, कपड़े साफ़ करने का काम तो हमारी मशीन करती है, प्लस हमारा डिटर्जेंट करता है। लेकिन ठीक है, चलो ये आ, मेंशन भी किया हुआ है कि ये कपड़ों को भी अच्छे से साफ़ करता है। लेकिन मुझे क्या चाहिए मैं आपको बताती हूँ। मुझे इससे ये फ़ायदा चाहिए कि ये कपड़ों को उलझने ना दें बस। तो मैं देख मैं देखना चाहती हूँ कि ये उलझने देता है कि नहीं, और मैं भी इसको पहली बार ही यूज़ कर रही हूँ और देखते हैं ये किस तरीके से वर्क करता है। सबसे पहले हम हमारी मशीन को रेडी कर लेते हैं। इसमें हमने पानी डाल लिया। इसके बाद हम इन बॉल्स को इसमें डाल देंगे। चार बॉल्स हैं मेरे पास, ये देखिए बॉल आपको नज़र आ रहे होंगे। तो इसके बाद मैं इसमें डिटर्जेंट डाल लूँगी, आपको जितना भी डालना है आप डाल लो। डिटर्जेंट डालने के बाद इस तरीके से घुमा लेना है मशीन को ताकि हमारा डिटर्जेंट जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए पानी में।
इसके बाद मैं देखो आपके सामने ही कपड़े डाल रही हूँ। ये देखिए, ये बड़ा सा फुल स्लीव्स वाला मैंने शर्ट डालना है। इसके बाद मैं एक टी शर्ट डाल रही हूँ। इसके बाद मैं फिर से फुल स्लीव्स वाला शर्ट डाल रही हूँ। नॉर्मली मैं कैसे धुलती हूँ अपने कपड़ों को ऐसे ही मैं डाल रही हूँ, नया कुछ मैं नहीं कर रही हूँ। इसके बाद एक मेरी मैक्सी ड्रेस है, बड़ी वाली है, उसको भी मैं डाल दे रही हूँ। जो जो मुझे आ, मैंने हर टाइप के कपड़े इसमें डाले हुए हैं, ऐसा नहीं है कि छोटे छोटे कपड़े ही मैंने इसमें डाला है, आप गौर से देख लीजिए। ट्रैक पैंट डाल रही हूँ और ये छोटे का नहीं है, बड़ा वाला ट्रैक पैंट है, इसको भी मैं डाल दे रही हूँ इसमें और बहुत ज़्यादा हैवी भी है। इतने कपड़े डालने के बाद मुझे मेरी तसल्ली के लिए चेक करना था कि आपस में उलझ रहे हैं कि नहीं उलझ रहे हैं, तो ये कुछ इस तरीके से आपस में उलझ रहे हैं। ठीक है, कोई नहीं, फिर एक बार ट्राई करके देखते हैं। ये मेरी मैक्सी ड्रेस है, आप देख सकते हो, ये नहीं उलझी है एक दूसरे में। और इनमें जो मैंने शर्ट्स डाले थे फुल स्लीव्स वाले, वो थोड़े से उलझ चुके हैं। वो मशीन मेरा ऑन है, मैं यहाँ पर इसको स्ट्रॉन्ग पर सेट करूँगी। अभी इसको मैंने स्ट्रॉन्ग पर कर दिया है। अब देखते हैं ये उलझते हैं कि नहीं, लेकिन इससे पहले मैं इसमें एक और चीज़ ऐड करूँगी जो कि वो है साड़ी। तो साड़ी भी हमने इसमें डालकर देखना है कि ये उलझती है या नहीं, क्योंकि साड़ी साड़ी मैंने इसीलिए डाली क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबी होती है, बड़ी वाली होती है, तो चेक करना ज़रूरी है यार हमारी तसल्ली के लिए। मैं तो ज़्यादा नहीं पहनती, लेकिन जो पहनते हैं उनके लिए वीडियो भी हेल्पफुल हो जाएगी, इसीलिए मैंने इसमें साड़ी डाली। साड़ी डालने के बाद मशीन को कुछ देर के लिए घुमाया। इसके बाद देखिए, ठीक है, कोई नहीं, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था बट फिर भी आराम से हमारी साड़ी जो है वो निकल जा रही थी। इसके बाद हम इसमें कुछ और भी ऐड करेंगे। इतना ही नहीं, इतना ही मैं, मुझे नहीं चाहिए, मुझे और कपड़े डालने हैं और देखना है। तो ठीक है, यहाँ तक ओके ओके था, इतना भी ज़्यादा नहीं उलझे थे कपड़े, लेकिन चलिए और कुछ डाल के देखते हैं कि इसका टेस्ट जहाँ तक हमसे हो पाएगा हम करेंगे और आपको दिखाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ की कमी है, बेडशीट। तो मैं इसमें डालना चाहूँगी एक बेड कवर, बड़ा वाला डबल बेड कवर। तो लीजिए, हमने इसको इसमें डाल दिया है। चलिए इसको घुमा लेते हैं अच्छे से। कुछ देर के लिए मैंने ऐसे ही इसको डाल दिया और मशीन भी आप देख सकते हो चल ही रही है, मैं सब कुछ आपको दिखा रही हूँ। तो चलिए दो मिनट के बाद देखते हैं इनका क्या हाल है। साथ ही साथ हम इसमें और कुछ डालेंगे कपड़े। ये एक फुल स्लीव्स वाला कुर्ता है, इसको भी मैं इसमें डाल रही हूँ क्योंकि आ, अभी भी बहुत सारी जगह है मशीन में, इसीलिए। इसके बाद एक हाफ स्लीव्स वाला शर्ट डाल रही हूँ और प्लस अभी इसमें कमी किस चीज़ की रह गई है, हाँ पैंट की। तो मैंने इसमें एक जीन्स पैंट डाला हुआ है जो कि आप देख सकते हो, इसको भी मैंने इसमें डालना है। ये भी बड़ा वाला पैंट है और इसको डाल के भी मैं घुमाऊंगी। इसके बाद हम देखेंगे कि ये उलझते हैं कि नहीं। और हाँ, वीडियो के चलते मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगी, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरी वीडियो की हर नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये आप देख सकते हो हमारी washing machine ना, ये मैंने हाल ही में ली हुई है और इसको लेते टाइम भी मैंने कुछ वीडियो शूट किया था, ऑलरेडी मैं मेरे चैनल पर मौजूद है, आप जाकर देख सकते हो मुझे कितने में मिली थी। ये भी इस वीडियो में मैंने आपको बताया है और कितने केजी की है वो भी मैंने उस वीडियो में, इस मशीन की सारी डिटेल्स मैंने उस वीडियो में आपको दे दी है। प्लस अगर आप इस तरीके की मशीन ख़रीदना चाहते हो तो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से जाकर बाय कर सकते हो। सो चलिए बातों बातों में मेरा मशीन जो है वो अच्छे से घूम चुका है, काफ़ी ज़्यादा देर तक मैंने इसको घुमाया था। ये देखिए बॉल्स डालने के बाद ये देखिए इसी तरीके से हाल हो गया यार। मैंने शॉप वाले भैया से बोला था कि ये वर्क करता है या नहीं, तो उन्होंने बोला था कि कपड़े उलझेंगे ही नहीं। ये देखिए, चलो ठीक है, हाँ फ़र्क मुझे इतना लगा कपड़े उलझ तो रहे हैं लेकिन इतनी ताकत मुझे नहीं लगाना पड़ रहा था जितनी मैं हमेशा लगाती थी। सो, इसके बाद मैंने अपनी साड़ी निकालने की कोशिश की, आराम से निकल रही थी कपड़े, फिर से मैं बोल रही हूँ कपड़े उलझ रहे थे बट कस के नहीं उलझ रहे थे। निकालते टाइम आराम से स्मूथली मेरी साड़ी निकल चुकी थी। अभी देखते हैं बाकी के जो कपड़े हमने डाले हैं। अच्छा, इन बॉल्स में ना एक और प्रॉब्लम है, मैं आपको बोलूँगी अगर आप इन बॉल्स को एक बार ट्राई करना चाहते हो तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इन बॉल्स को वहाँ से बाई कर सकते हो। लेकिन मैंने लिंक इन बॉल्स का नहीं दिया हुआ है, थोड़ा सा बड़े वाले बॉल्स आप बाय करना, चाहे आप ऑनलाइन ले, ले रहे हो या फिर मार्केट से ले रहे हो। बॉल्स बहुत छोटे हैं, बड़े होते तो शायद कपड़े इतने ज़्यादा नहीं उलझते। प्लस आपको अगर आपको इस तरीके के बॉल्स एक बार ट्राई करना है, यूज़ करना है, तो आप क्या करो, मेरे जितने बॉल्स थे उससे डबल वाला साइज़ बड़ा वाला लो। बड़े बड़े वाले बॉल्स भी आपको मार्केट में मिलते हैं, laundry balls, वो आप बाय करो। इतने छोटे छोटे बॉल्स आपके काम आने वाले नहीं हैं। बहुत सारे बॉल्स ना मेरे कपड़ों में ही रह गए थे। कपड़ों के स्लीव्स, जो बड़े बड़े स्लीव्स होते हैं उनमें घुस जाते हैं, या फिर आपका दुपट्टा हो उसमें लिपट जाते हैं, पता नहीं साइज़ छोटा होने की वजह से शायद प्रॉब्लम हो रहा था। प्लस मैं यहाँ पर आपको कपड़े निकाल के दिखा रही हूँ, कुछ इस तरीके से आराम से स्मूथली निकल जाते हैं, लेकिन हाँ उलझते ज़रूर हैं। ये कंफर्म है कि कपड़े उलझते ज़रूर हैं। प्लस बॉल्स भी कपड़ों में जाकर फंस जाते हैं या फिर अटक जाते हैं, उनको अलग से निकालना पड़ता है। इन बॉल्स के बारे में मैं आपको एक और बात बता दूं, ये हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करते हैं, ये ओनली फिफ्टी परसेंट तक का वर्क करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो कि मैं इससे बड़े वाले बॉल्स का भी रिव्यू आपके साथ शेयर करूं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अब दीजिए इजाज़त, मिलती हूँ मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए getting to a good lifestyle and change your life. Bye bye guys.